Hello friends, very good morning to all of you and welcome. Finally दोस्तों, मगध यूनिवर्सिटी स्नातक पार्ट वन में नामांकन के लिए तीसरी मेधा सूची और तीसरी कट ऑफ लिस्ट जारी कर दिया गया है। किस कैटेगरी से कितना कट ऑफ रहा है, किस विषय के लिए, वो सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। और नामांकन की प्रक्रिया 3 नवंबर 2021 तक चलेगी, तो वीडियो को आप सभी लास्ट तक जरूर देखिए। तो इसके लिए आप अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन करेंगे और सर्च करेंगे Kosi study dot com. आपका पेज कुछ इस तरीके से ओपन होगा। यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो Magadh university UG merit list का लिंक मिल जाएगा, या फिर अगर आप और नीचे आते हैं तो Kosi Study लेटेस्ट अपडेट में Magadh university merit list download link को आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद आपका पेज कुछ इस तरीके से ओपन होगा। यहाँ पर सभी प्रकार की जानकारी आसान शब्दों में दी गई है, अगर आप इसे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। तो एडमिशन की जो प्रक्रिया चलेगी 26 नवंबर से 26 अक्टूबर से 3 नवंबर 2021 को, और ये 26 अक्टूबर को ही प्रकाशित कर दी गई है थर्ड मेरिट लिस्ट। इसके बाद अगर आप नीचे आते हैं तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप सभी को तैयार करना है। इसके साथ साथ कॉलेज अलॉटमेंट लेटर आपको डाउनलोड करना होगा। तो कॉलेज अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के लिए आपको नीचे आना है। यहाँ पर आप सभी देखेंगे third merit list download link, यहाँ पर आप क्लिक करके यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से थर्ड कॉलेज अलॉटमेंट लेटर को डाउनलोड कर सकेंगे। तो चलिए इसके लिए सबसे पहले हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट को ही ओपन कर लेते हैं। ओपन होने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर UG third cut off list का ऑप्शन दिया गया है, आप इसे यहाँ से डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर आप सभी देखेंगे कि अलग-अलग कॉलेजों का अलग-अलग विषय से अलग-अलग कैटेगरी वाइज जो है यहाँ पर कट ऑफ दिया गया है, किस कैटेगरी से कितना कट ऑफ रहा है। जैसे कि अगर हम ए एम कॉलेज गया की बात करें, मैथ का कितना कट ऑफ रहा है, तो आप सभी देखेंगे ये ए एम कॉलेज गया का है और मैथमेटिक्स ऑनर्स यहाँ पर है, आप सभी देखिए। और यहाँ पर जो है कैटेगरी वाइज इसका कट ऑफ दिया गया है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें मैथ विषय से जनरल के लिए बेरासी प्रतिशत यहाँ पर कट ऑफ रहा है। मैथ में बेरासी मार्क्स आपका है तभी जो है यहाँ पर आपको कॉलेज अलॉट हुआ होगा। बी सी वन की बात करें तो अठहत्तर, बी सी टू की बात करें तो अस्सी, B C G girl candidate के लिए बात करें तो सेवेंटी नाइन, एस सी के लिए बात करें तो तिहत्तर, एस टी के लिए बात करें तो अस्सी प्रतिशत यहाँ पर कट ऑफ रहा है। इसके अलावे अगर आप किसी और कॉलेज से आवेदन किए हैं और कॉलेज को चॉइस में डाले हैं तो और कॉलेजों का हो सकता है कट ऑफ यहाँ पर कम गया हो। जैसे कि आप सभी देख सकते हैं जनरल का, बीसी का, बीसीजी का, इसके बाद एससी का, एसटी का, इस तरीके से यहाँ पर कट ऑफ दिया गया है। तो आप देख लीजिए अगर आपका जो है इतना कट ऑफ तक बनता है जिस कॉलेज से आपने आवेदन किया है या फिर चॉइस किया है, तो आपको जो है कॉलेज निश्चित रूप से अलॉट हो गया होगा। तो सबसे पहले आपको अपना कॉलेज देखना है, विषय देखना है, इसके बाद अपना कैटेगरी देखना है।
इसके अलावे अगर आप बैक आते हैं तो यहाँ से जो है लॉगिन करके आप अपना जो है जो भी कॉलेज अलॉटमेंट लेटर जारी किया गया है आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके इस संबंध में रिगार्डिंग नोटिस जो इससे पहले तेईस अक्टूबर को जारी किया गया है, आप इसे डाउनलोड करके थर्ड मेरिट लिस्ट के संबंध में और भी जानकारी ले सकते हैं। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।